दोस्तों, संसद ने किसानों के लिए तीन नए कृषि कानून बनाए थे। इसका अधिनियम 2020 में आया था और ये अधिनियम आने के बाद देश भर में किसानों के द्वारा आंदोलन किए गए थे। तो इनमें क्या थी, क्या ये कृषि कानून क्या थे, उन पर चर्चा करेंगे। और आज की लेटेस्ट ये है कि मोदी जी, मोदी सरकार ने इसको एक बयान दिया है, इसको क्या करना है, मोदी सरकार ने इस पर बयान दिया है। तो पहले चर्चा करते हैं पहले ये नए कृषि कानून क्या थे, इस बात पर चर्चा करते हैं। तीन नए कानून थे। पहला था कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण विधेयक 2020। तो पहला कानून था कृषक उपज व्यापार, कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और सरलीकरण विधेयक 2020। इसमें क्या था, पहले कानून में क्या था कि ये बिना किसी पंजीकरण के, बिना किसी कानून के दायरे में आए किसान अपनी मंडियों के बाहर उपज बेच पाएंगे। ठीक है, पहला कानून ये था कि बिना किसी पंजीकरण, बिना किसी कानून में दायरे के ये किसान अपनी मंडियों के बाहर उपज भी बेच सकते हैं। दूसरे कानून की बात करें, दूसरा क्या कानून था कृषि में, कृषि सशक्तिकरण और संरक्षण, कीमत आश्वासन और कृषि सेवा करार दो विधेयक 2020। तो ये क्या था, कृषि सशक्तिकरण संरक्षण कीमत आश्वासन कृषि सेवा करार विधेयक 2020। ये क्या था, किसानों और निजी कंपनियों के बीच, किसानों और निजी कंपनियों के बीच समझौते वाली खेती का रास्ता खोलना था। ठीक है, सरकार चाहती थी कि पूंजीपति, निजी कंपनी और किसान आपस में समझौता कर कर खेती करने। ठीक है, तीसरा कानून क्या था इसका, आवश्यक वस्तु विधेयक 2020। इस, इसमें क्या था, इसमें कृषि उपज जो भी है, जो भी किसान पैदा करते हैं कृषि उपज, उसको जुटाने का कोई दायरा नहीं था, कोई सीमा नहीं थी, जितना चाहें उतना इसमें स्टोर कर सकते हैं। तो मोदी जी का अभी अभी लेटेस्ट बयान आया है, ये तीनों कृषि कानूनों को वापस ले रही है मोदी सरकार। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट न्यूज है, लेटेस्ट न्यूज है कि PM Modi ने कहा है कि तीनों कृषि कानूनों को सरकार वापस ले रही है। कितना आंदोलन क्या रुकेगा इससे, इस बात पर चर्चा करते हैं। मोदी जी ने हार मान ली और किसानों के ये तीनों कानूनों को वापस करने के लिए मान गई है। ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।